IPL 2022 में चैननाई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेजर्स बैंगलो के बीच खेले जा रहें 49 मुकाबले में चैननाई सुपर किंग्स की टीम ने टॉस जीतने के बाद पहले गैनबाजी करने का फैसला किया और RCB की टीम ने आठ विकेट पर 173 रनो के स्कोग खड़ा कर दिया लेकिन इस दोरान मैच में विरात कोहली और मुकेश चौधरी के बीच एक जोरदार बैटल भी देखने मिली जहां मुकेश चौधरी की एक हरकत ने सभी को हैरान कर दिया दोस्तों हुआ कुछ ऐसा की RCB की बल्लेबाजी के पहले ओवर में जब बल्लेबाजी कर रहे थे विरात कोहली और गैनबाजी पर थे मुकेश चौधरी इस दोरान ओवर की लास्ट बॉल को विरात कोहली ने क्रीट से बाहर निकल कर डिफैंड किया और बॉल सीधे गई मुकेश चौधरी के हाथों में लेकिन इस दौरान मुकेश चौधरी ने बॉल को तेजी से स्टंप्स की ओर त्रो कर दिया और बॉल सीधे विराथ कोहली को जा लगी जिसके तुरंग बाद ही मुकेश चौधरी ने विराथ कोहली से माफी मांग ली और विराथ ने भी बढ़िया स्पोट्समेंशिप दिख हाई और हसते हुए इस मोमेंट को इग्नो कर दिया